हाई फ्रेंड्स वेलकम है आपका अपने ही चैनल टैक विद नफीस में तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना फेस्बुक का पासवर्ड कैसे रीकवर्ज कर सकते हैं बहुत ही सिंपल प्रोसेस है इसको बहुत से लोग जानते हैं और बहुत से नहीं जानते हैं तो फ्रेंड्स जो जानते हैं ये वीडियो उनके लिए भी है और जो नहीं जानते हैं ये वीडियो उनके लिए भी है तो फ्रेंड्स बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट कर जाए फ्रेंड्स इसके लिए दो चीज़े बहुती ज़रूरी है आपको अपने फेस्बुक अकाउंट में फोन नंबर या इमेल इन दोनों में से एक को एड़ करना ज़रूरी है और मैं आपको सलाह दूँगा कि आप ये दोनों चीज़े एड़ करने इमेल भी और फोन लखिए तो ही आप अपने अकाउंट के पासवर्ट को रीकवर कर सकते हैं अगर आप भूल गए हैं तो और अगर आपने नहीं add कर रखा है नमबर और नहीं आपने email add किया है तो आपका ये account जो है उसका password और recover नहीं हो पाएगा तो friends अगर आपने email और phone number नहीं डाला है अपने facebook account में तो डाल लिजिए और चली मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप in future आप भूलते है पासवर्ड अपना या आपका account कोई hack कर लेता है तो आप कैसे अपना account recover कर सकते हैं facebook के password को कैसे आप change कर सकते हैं चली मैं पूरा process आपको दिखाता हूँ आप किसी भी browser में आप चले जाएए chrome में या opera mini में यूसी में मैं यूसी मैं है ठीक यह मैंने अपने यूसी open किया अब मैं अपना password भूल चुका हूँ तो मुझे क्या करना है simply यहाँ पर लिखावा है forgotten password इस पर ok किजिए आप यहाँ पर अपना email या अपना phone number डाल दीजिए जो आपने facebook में डाल रखा है simply मैं आपके अपना number डाल देता हूँ यह मैंने अपना number डाल दिया और यह मैंने ok किया तो आप देख रहे हैं कि उपर message आ गया है code आ गया है और यहाँ पर हम code डालेंगे तो हम simply हाँ से वो देख लेते हैं क्या code आया है 820106 continue पर ok करेंगे अब हमें यहाँ पर यह रोंग डाल दिया मैंने फिर से मैं चेक कर लेता हूँ 820 106 तो देखिए यहाँ पर अब न्यू पासवर्ट के लिए आ गया है तो हम यहाँ पर अपना नया पासवर्ट डाल देंगे जो हमें पासवर्ट रखना है तो फ्रेंड्स आपने देखा बहुती सिंपल तरीके से आप अपने फेस्बुक के पासवर्ट को कैसे रिकवर कर सकते हैं तो फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सिस्क्राइब नहीं किया है तो आप यह रेट कलर के बेटन पर ok करके चैनल को सिस्क्राइब कर लें और इस बेल आइकन को भी दबा दें ताके मेरी आने वाली वीडियो आप तक आर्टोमेंटिकली पहुंच जाए